एक्चुअली ड्रोन टेक्नोलॉजी सिलेक्ट करने का सबसे बड़ा कारण ये था कि एज अ फार्मर हम लोग जब देखते हैं कि सबसे बड़ा क्या होता है कि लेबर क्राइसिस जो है अभी फार्मर्स के सामने बहुत बड़ी बहुत बड़ा इशू बन के आया है। और कई लोग होते हैं जो पेस्टिसाइड को लेबर जो है होते हैं वो अप्लाई नहीं करना चाहते या डालना नहीं चाहते, चाहे आप उनकी दिहाड़ी पे काम करें। तो ड्रोन का बेसिकली हमको ये, ये सबसे मेन फायदा ये समझ में आया कि ड्रोन एक तो पेस्टिसाइड स्प्रेयर है ही, लेकिन इतना प्रिसाइसली काम करता है ये कि वो खुद का उसका जी पी एस होता है, उसकी जो मार्किंग होती, इतना हाई एडवांस टेक्नोलॉजी पे जब वो यूज वर्क कर रहा है कि इतना प्रिसाइसली है कि वो एक मीटर रेडियस पे पूरा आपकी जितना भी बड़ा लैंड हो वो आप पंद्रह मिनट में आप ये समझ लीजिए एक हेक्टेयर आपका कवर कर लेता है। और उसमें जो स्प्रे होगा कॉर्निंग से लेके हर एक तक उसका जो थ्रस्ट आता है, और थ्रस्ट आने के बाद में उसकी जो स्प्रे होती है वो नीचे तक जाके पूरे प्लांट्स में और उसको कवर करती है, और जो स्प्रे का लॉस बिल्कुल नहीं होता। और उससे क्या होता है फार्मर्स के लिए जो इस पेस्टिसाइड का है वो वेस्टेज नहीं है, है ना। उनको लीटर जो है पानी जैसे दो सौ लीटर लगता था, अब सिर्फ दस लीटर में एक हेक्टेयर हो रहा है। और जो इफेक्टिवनेस आई है उसकी इस ड्रोन के कारण इतना बूस्ट हुआ है, और जितना हम टेक्नोलॉजी और ये फ्यूचरिस्टिक है, और आने वाले समय में DRONES जो हैं वो मेरे ख्याल से पूरे इंडिया में यूज होना शुरू हो जाएंगे। और फिलहाल अभी हम लोग एम पी में हम लोग इंट्रोड्यूस कराने जा रहे हैं हमारे एरिया में, जैसे जबलपुर संभाग है उसमें। तो उसके कारण क्या होगा कि जो अवेयरनेस आएगी लोगों को, और लोगों को सो, सोचने का नजरिया बदलेगा कि सिर्फ ड्रोन एक एरियल फोटोग्राफी के लिए नहीं होता, ड्रोन एक पेस्टिसाइड और इतना एग्रीकल्चर में इतना यूजफुल हो सकता है वो कि आपको जब किसानों को इनके बारे में पता चलेगा, इसके इफेक्ट्स देखेंगे, इसके रिजल्ट देखेंगे, तब उनको समझ में आएगा कि हाँ ये मतलब कुछ है। और टाइम टाइम कंज्यूमिंग नहीं होता, लेबर क्राइसिस में आपको प्रॉब्लम नहीं है, G P S Google map use करता है, इसलिए प्रिसाइसली प्रॉपर आपको विदाउट पेस्टिसाइड्स का वेस्ट वेस्ट किए हुए आपकी फसलों पे विथ थ्रस्ट, उसके जो प्रोपेलर का थ्रस्ट आता है उससे इतना इतनी बढ़िया स्प्रे होता है कि फसल फसलों को डेफिनेटली रिजल्ट तो आना ही आना है इसके लिए। तो ये है कि फ्यूचर है ये ड्रोन बेसिकली मैं कहूँ कम शब्दों में, और और ये है कि ये रेवोल्यूशनरी है, और फ्यूचर में मेरे ख्याल से सबको जब जैसे जैसे इसकी अवेयरनेस बढ़ेगी और लोग समझेंगे इसके फायदों को, तो मेरे ख्याल से सबको अडॉप्ट करना चाहिए। और मैं तो बहुत ही सजेस्ट करूंगा कि सब लोग यूज करें, इसके इस्तेमाल को समझें, देखें और बिल्कुल डेफिनेटली और फायदा उठाएं इसका। Thank you.